हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मन्नु क्रियसंस आज की वीडियो में यह टी सेट फट गया है इसको हम रिपेयर करेंगे हाथ से इसमें ना तो एंबोड्री हम करेंगे और ना तो श्ट्रीकर लगाएंगे ना ही यहां पर रफू करेंगे सुई से हम इसको किस तरह से ठीक कर सकते हैं यह हम कोशिस करेंगे ओके चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यह देखिए पहले हम यहां पर सिलाई करेंगे यहां पर सिलाई खुला हुआ है तो इसको इधर इस तरह से रखेंगे और पहले अंदर में यहां पर हम थोड़ा सा स सिलाई कर लेंगे हाथ से ही सिलाई करेंगे देखिए यहां पर उपर में यहां पर सिलाई हो गया है अब यहां पर देखिए अंदर से हम सुई ले रहे हैं यहां पर हम निडल निकालेंगे और यहां पर छोटा सा इस्टीच इस तरह से लेंगे और फिर इस साइड थोड़ा थोड़ा दूर पर छोटा छोटा इस्टीच लेना है गर गर आप प्रूब कर दो दो एंग अब इसको हम खीच लेंगे और इसको यहाँ पे हम नीचे ले जाएंगे यहाँ पर इसको अच्छा से यह सूता निकला हुआ इसको इस तरह से मोड कर और यहाँ सुई नीचे हम ले जाएंगे अब यहाँ पर देखें सिलाई किया हुआ था मसीन से तो यहाँ पर थोड़ा सा सिलाई खुला हुआ है यहाँ पर हम एक जगार निकलेंगे सुई को और यहाँ पर बैक स्टिच कर लेंगे यह थोड़ा सा पीछे ले जाएंगे सुई और फिर थोड़ा सा आगे जितना हम पीछे ले गाए हैं उतना आगे की साइड हम सुई निकालेंगे इसी तरह से फिर बैक स्टिच लेंगे और थोड़ा सा आगे स्टिच लेंगे इसी तरह से बैक स्टिच कर लेना है यह बिल्कुल मसीन के तरह ही सिलाई हो जाएगा इस तरह से देखिए अब यहाँ पे हम पीछे में नौट लगा लेता है और यह जो धागा निकला हुआ है इसको हम काट लेंगे इस तरह से देखिए यह टिशर्ट रिपेर हो गया है और यहाँ इसमें ना मसीन से हम रिपेर किये हैं ना श्टीकर ना एमबोर्डर से किये हैं सिर्फ सुईस से रिपेर कियें और पता नहीं चल रहा है ज्यादा पता नहीं चल रहा है आप भी इस तरह से ट्राइ करें और हमें फीडवेक दें को अच्छा लगा तो लाइक करें कॉमेंट करें वीडियो किसी के लिए हेलफुल है तो सेर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकोन प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो को नोटिफिकेशन तुरांत मिल सकें ओके मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू फ्रेंड्स